हड़ी और जोडों का भोजन क्या है और जोडों को मजबूद कने के लिए क्या क्राइए जोडों में ग्रीस नहीं बन रहा शरीर को ऍसक्राइब गयास आप खाने के लिए केल्शियम यूख चीज्य कुछा सब्जिस गया कुछ स्पेशल फल जो हमारी शरीर की हड़ी को जोडों को मजबूत बनेंगे दूच से बनी धाई ताजी धाई घर की भई धाई बजार की पैकेट वाली नहीं धाई की बनाई लसी तो पानी भी शरीद में ज्यादा जाएगा दूच से फाड़ा हुआ पनीर टोन मिल्क लेके आए उसमें धाई या नीमबू से उसको फा बनाना ब्श्वान का बनाए और वगफ वékड हलूँ आये सिंगाड़े जो आते हैं पानी में चो उकते और इस साथ के अपने गुन है उसे प्रोटीन्स विटामिन्स हैं और मक्के की रोटी बनाएं उसमें मूली भर ले तो और ज्यादा फायदा मूली में भी बहुत कैल्शियम है तो मक्के की रोटी कमल ककडी भे बहुत फायदे मत लकडी की डंडी की तरह होती है जो लोग नौ और में जो डलती है उसको उसमें बहुत सारे आयरन केलशियम विटामिन्स हट्डी जोटों को मजबूत आते हैं ऐसे ना के फूल भी आते हैं वह भी आप यूज़ों को बहुत मजबूत करेंगे अंकुरीतनाज चने मूंग मोट अंकुरित करके घर में अंकुरित करें चोड़ों को मजबूत बनाता है को उटने को मजबूत बनाता है देशी लेका है सिंगल पोती का लेका है उसको आप रात को पानी में भिगो दें और बोध पोती लेस्व की खाले गुपर से गुलगुणा पानी पिलेए सुबादी पीते हैं जोड़ों के लिए बहुत अच्छी मीच है कोटके डाल सब्जी में ढालने कोटके पीसे कम पीसे चिल्के समय भीगो दें और चिल्के समय को भी खाएं आर तस पीस मुफली के भीगवी मुफली कर आप खातें बहुत फायदे मनदें आवला विटामीन C है उसके उसके अपकी हड़ी जोडों को मजबूत बनाएगा जोडों में ग्रीस बनाएगा अडियों में कैल्चर तना आता है उसका सूप बना के हम लोग पीते हैं केले का तना कुछ स्पेशल फूट्स में एवोकैडो इस वेरी गुट वो प्योर देसी की की तरह कान बता है एवोकैडो आरे रंका छिल्का उता गये बहुत मोटी थी गुटली मिलती है प्योर देसी की है गुटनों के ल आखरी तर वीडियो देखने के लिए आपको बहुत बहुत नहवार शुक्रिया